नमस्कार, मैं advocate vikas yadav एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका एक नई वीडियो में। तो जैसा कि आप सबको पता है, हम aibe 18 का जो पेपर हुआ था आपका 10 दिसंबर 2023 को, तो उसके अंदर जो भी क्वेश्चंस आए थे तो subjectwise हम एनालिसिस कर रहे हैं ताकि आपको aibe 19 में परेशानी ना आए, ताकि आपको लेटेस्ट एग्जाम का पैटर्न पता हो कि भैया कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, क्योंकि काफ़ी बच्चे फेल हुए हैं इस बार aibe 18 में। तो अगर IPC की बात करें तो देखो काफ़ी इजी पेपर आया था IPC का। तो जैसे इसके अंदर 8 क्वेश्चन आते हैं तो भाई 8 के 8 क्वेश्चन आप कर सकते थे अगर आपने pyq अच्छे से अटेंड करे हुए हैं मेरे, या फिर कहीं से भी आपने pyq अच्छे से करें या थोड़ी सी भी नॉलेज थी आपको IPC की, तो आप आराम से क्वेश्चन ढूंढ सकते थे। सारे के सारे क्वेश्चन बी आर एक्ट से आए हैं, ठीक है। तो IPC में कोई परेशानी आने वाली थी नहीं किसी भी स्टूडेंट को, अगर उसने थोड़ा सा भी ध्यान से पेपर को अटेम्प्ट किया था, कोई भी मेहनत करने की जरूरत नहीं थी। अगर ये 8 क्वेश्चन की हम बात करें IPC के, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन थे ये, ठीक है। अभी आप देख लो, आपके सामने क्वेश्चन आएंगे। In which of the following situation Indian Penal Code 1860 may not apply. कह रहा है कि 3 ऑप्शन दे दिए आपको, कह रहा है कि इनमें से कहां पे आपका IPC अप्लाई नहीं होगा। An offence committed by Indians outside India, an offence committed by any person on any ship registered in India, any person committing offence targeting computer resource located in any country. तो अगर आप ऑप्शन देखोगे तो ऑप्शन से ही आपको अंदाजा लगेगा, आइडिया लगेगा कि ये क्वेश्चन हमारा IPC के एक्सटेंशन के बारे में बता रहा है कि भाई आपका ये जो कोड है कहाँ तक एक्सटेंड आप कर सकते हो। अगर आपने इंडेक्स अच्छे से पढ़ा है, इस क्वेश्चन को करने का अगर मैं बताऊं आपको, इंडेक्स अगर आपने अच्छे से पढ़ा था या pyq अटेंड करे थे, pyq में सेक्शन नंबर 4 का क्वेश्चन है, सेक्शन 4 से काफी बार क्वेश्चन आया हुआ है, तो बच्चे को तुरंत क्लिक किया कि भाई इसका आंसर मुझे सेक्शन 4 में मिलेगा। सेक्शन 4 का नाम ही है, आप देख पा रहे हो, extension of a code to extra territorial offences, कि इंडिया से बाहर भी अगर कोई ऑफेंस होता है वहां पे कब आपका किन किन केसेस में IPC लगेगा। भले ही इस क्वेश्चन को अगर आप देखोगे जो final answer key आई है एआईबी वालों ने विड्रॉ कर लिया है, लेकिन मैं आपको ऑप्शन दिखाऊंगा, उससे आपको दिखेगा कि इसका केवल सी ऑप्शन हो सकता था। अब इन्होंने पता नहीं क्यों इसको विड्रॉ कर लिया है, मेरी समझ से बाहर है, ठीक है। बाकी क्वेश्चन आप देखोगे साफ साफ लिखा हुआ है। पहला ऑप्शन देखोगे, the provision of this code apply also to any offence committed by, कहाँ कहाँ पे ये जो कोड के प्रोविजन है अप्लाई होंगे। An offence committed by Indians outside India, an offence committed by any citizen of India in any place without and beyond India, कि भाई इंडिया से बाहर अगर आप कर रहे हो तो सिंपल सी बात है, ठीक है। कोई भी Indian any citizen of India है, यानी इंडियंस के द्वारा है, तो अगर इंडिया से बाहर आप करते हो तो भी ये लागू होगा, तो ऑप्शन ए आपका सही है।
An offence committed by any person on any ship registered in India, साफ साफ है, an offence committed by any person on any ship या एयरक्राफ्ट रजिस्टर्ड इन इंडिया। तो या तो शिप रजिस्टर्ड हो आपका इंडिया में या फिर एयरक्राफ्ट रजिस्टर्ड हो, अगर उसके अंदर कोई ऑफेंस किया गया है, उसके ऊपर कोई किया गया है, तो वहां पे भी आपका आईपीसी लागू होगा। तो ऑप्शन टू भी आपका करेक्ट है। कहाँ पे नहीं लागू होगा वो आपको बताना था। तो ऑप्शन थ्री देखोगे, any person committing offence targeting computer resource located in any country, any country लिखा हुआ है। अगर आप ऑप्शन थ्री देखोगे, offence committed by any person in any place without and beyond India committing offence targeting a computer resource located in India. तो जो कंप्यूटर रिसोर्स है आपका इंडिया में लोकेट होना चाहिए, ये नहीं कि इंडिया से बाहर किसी भी कंट्री में होगा तो यहाँ पे आपका आईपीसी लागू हो जाएगा। उसकी कंडीशन ये है कि इंडिया में लोकेट होना चाहिए वो कंप्यूटर रिसोर्स। तो इस वजह से ऑप्शन थ्री आपका गलत हो गया है, तो इसीलिए आपका इसमें अप्लाई नहीं होगा। तो यही आपका आंसर होना चाहिए। लेकिन एआईबी वालों ने इसको क्वेश्चन को विड्रॉ कर लिया, यानी किसी भी बच्चे को इसके मार्क्स नहीं दिए गए हैं। ठीक है, सिंपल सी बात। अगला क्वेश्चन है, how many types of punishment are currently existing under the IPC 1816। तो भाई पनिशमेंट कीवर्ड है आपका, क्यों कीवर्ड है? क्योंकि इंडेक्स पढ़ के गए हैं मेरे बच्चे, इंडेक्स पढ़ा है तो उनको पता है कि भाई ये हमारा एक पर्टिकुलर सेक्शन है। अगर मैं बात करूं तो चैप्टर थ्री ही आपका नाम है जिसका वो पनिशमेंट के बारे में बताता है, और उसका वो पहला ही सेक्शन है वो है सेक्शन 53 पनिशमेंट्स के बारे में बताता है, तो उसके अंदर आपको मिलेगा। और अगर आपने खाली बिल्कुल न्यू थे तो ऐसे करना था, और अगर पी वाई क्यू अच्छे से करके गए हो तो आपको पता होगा ये रिपीटेड क्वेश्चन है। और ये इस एग्जाम में नहीं, काफ़ी एल एल एम के एंट्रेंस एग्जाम में भी आप देखोगे, एल एल बी के एंट्रेंस एग्जाम में देखोगे, वहां पे भी कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन कोई नया क्वेश्चन नहीं है, बेयर एक्ट से क्वेश्चन है, डिट्टो आठ क्वेश्चन आप कर सकते थे। तो अभी भी अगर आपने कॉन्स्टिट्यूशन का मेरा एनालिसिस नहीं देखा है जो हम aibe 18 का कर रहे हैं, तो आप एक बार जाके वो भी देख लेना कि उसके अंदर दस क्वेश्चन आते हैं, आप आराम से छः से सात आठ क्वेश्चन कर सकते थे अगर आपने इंडेक्स को अच्छे से पढ़ा हुआ है या पी वाई क्यू अच्छे से एनालिसिस करे हुए। हाँ, दो तीन क्वेश्चन मैं मानता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन में हटके थे, वो हर एक बच्चा नहीं कर सकता है, लेकिन छः सात क्वेश्चन हर एक बच्चा मैनेज कर सकता था और आठ क्वेश्चन ये हो गए। तो अगर मैं देखूं तो मैं बताऊं कुछ ही ऐसे सब्जेक्ट थे जो aibe 18 में थोड़ा सा उनका लेवल अच्छा था, बाकी आराम से आप यार बाकी सब्जेक्ट तो कवर कर ही सकते थे। अब बच्चे ने गलती क्या करी कि उन सब्जेक्ट्स को, हार्ड क्वेश्चंस को पहले पिक कर लिया और फिर उनसे वो उनका टाइम वेस्ट हो गया, एग्जाम में पैनिक कर गए। सिंपल सी बात है। सेक्शन 53 खोलना है आपको। सेक्शन 53 पनिशमेंट के रिगार्डिंग है। अगर आप देखोगे तो जो पहली पनिशमेंट है वो डेथ है, दूसरी इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ है, जो थर्ड है वो ओमिट कर दी गई है। अभी आपको नया बता दूं, जो बीएनएस है भारतीय न्याय संहिता में, जो आपका एक जुलाई से लागू होने वाला है, इसके अंदर एक नई पनिशमेंट ऐड कर दी गई है जिसको बोला गया है कम्युनिटी सर्विस। तो ये थोड़ा ध्यान रखना आप। अब आपकी अगर 2024 1 जुलाई की बात बात करें तो अब टोटल 6 हो गई है, पहले 5 थी, जो है आपका 1 2 3। ये इम्प्रिजनमेंट में टाइप है रिगरस और सिंपल की, तो ये अलग से आप इसको 2 नहीं गिनोगे, इसको एक ही गिनना है। इम्प्रिजनमेंट 2 डिस्क्रिप्शन की है, 2 टाइप है फर्दर इसमें, ठीक है। And forfeiture of property, property को आप कब्जे में ले लेते हो और एक जो फाइन होता है वो। तो अभी आपकी यहाँ पे 5 है और एक अभी और ऐड हो गई है। अगर बीएनएस के अकॉर्डिंग देखें तो कम्युनिटी सर्विस ऐड हो गई है, और अगर मोस्ट प्रॉब्ली अगर आपके न्यू क्रिमिनल लॉज ऐड होंगे तो आपको न्यू के अकॉर्डिंग ही उसको करना है, ठीक है। तो यहाँ पे तो हमारा ओल्ड ही चल रहा है, तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। A and Z agree to fence with each other for amusement in the course. भाई ये क्वेश्चन इतनी बार रिपीट हुआ है ना पीवाईक्यू में, कोई अंदाजा नहीं है। और इस एग्जाम में नहीं, काफी एग्जाम में अगर मैं बताऊं, यूजीसी नेट में भी रिपीट हुआ है, काफी एग्जाम में देखा गया। और ये ditto on the face of it बच्चा बता सकता है कि यहाँ पे कोई भी ऑफेंस नहीं हुआ है। अगर आप देखोगे तो जो चैप्टर नंबर 4 है आपका आईपीसी में, चैप्टर नंबर 4 है, इससे काफी क्वेश्चन आते हैं। अगर आप देखोगे आपके aibe 18 में ही 8 क्वेश्चन में से 2 क्वेश्चन तो इसी से आए हैं। और अगर pyq का ट्रेंड देखोगे तो यकीन मानिए जब मैंने pyq कराया था तो इसमें सेक्शन है आपके 76 से लेके 106, तो भैया इसका 70% सारे के सारे सेक्शन से क्वेश्चन आए हुए हैं, जो भी आप इसके अंदर फॉलो करते हैं। ये 30 32 31 सेक्शन है, सारे के सारे लगभग 70% 75% सेक्शन रिपीट होते हैं। तो काफ़ी क्वेश्चन आते हैं इस वाले चैप्टर से। तो अगर आप देखोगे तो इसके अंदर जो आपका सेक्शन 87 है उसी की इलस्ट्रेशन डिट्टो आपसे पूछ ली है, ठीक है। बाकी अगर आप फर्दर देखोगे, हर्ट आपका 319 में बताया हुआ है, अटेम्प्ट टू मर्डर आपका 307 में एंड ग्रीवियस हर्ट आपका 320 में बताया गया है। आपको इस तरीके से भी जब एनालिसिस करते हो तो पता होना चाहिए कौन सा सेक्शन कौन से आपका ऑफेंस के बारे में बताता है, इससे आपको हेल्प मिलती है क्योंकि ये सारे इनसे भी कभी ना कभी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो ये आपको टिक लगा लेना है अपने बीआर एक्ट। ये आपके सामने है, सेक्शन 87 में साफ साफ लिखा हुआ है, act not intended and not known to likely to cause death और grievous hurt done by the consent, ठीक है। सहमति से आप एक दूसरे के साथ जो भी हो, आप एक दूसरे पे अम्यूजमेंट के लिए जो भी आप फेयर प्ले कर रहे थे, ठीक है, तो उसमें फेंसिंग कर रहे थे आप, उसमें किसी के कुछ हो जाता है तो उसका कोई भी जिम्मेवार नहीं है, ठीक है। In which of the following situation right of private defence can not extend to causing death. भाई कितनी बार रिपीट हुआ है, और फिर से मैं सेम कोटेशन बोलूंगा क्योंकि चीज ही ये सेम है। अगर आप देखोगे तो pyq में काफी बार आया है, इस एआईबी के pyq के साथ साथ और LLM, UGC, NET, CLAT वगैरह इनमें भी काफी बार आया हुआ है। तो जो ऐसी चीज है जो बार बार आ रही है तो वो आप कैसे गलत कर सकते हो। अगर आप देखोगे प्राइवेट डिफेंस से क्वेश्चन है, राइट टू प्राइवेट डिफेंस से क्वेश्चन है, चैप्टर फोर सेम अभी जो हमने किया है एक्सेप्शन के रिगार्डिंग, जनरल एक्सेप्शन के रिगार्डिंग, उसी से क्वेश्चन आ गया है। अगर आप इसका सब पार्ट देखोगे तो सेक्शन 96 से लेके सेक्शन 106 आपका राइट टू प्राइवेट डिफेंस के बारे में बताता है। तो ऑब्वियस सी बात है कि हमारा आंसर इसके अंदर मिलेगा। और एक सेक्शन ऐसा है कि आप आत्मरक्षा में सामने वाले इंसान की जान तक ले सकते हो, वो सेक्शन आपको बताता है किस किस आप समय, किस किस ऑफेंस के टाइम आप वो ऐसा कर सकते हो। सेक्शन नंबर आप हंड्रेड देखोगे, उसके अंदर साफ साफ लिखा हुआ है इंडेक्स में, when the right of private defence of the body extend to cause being death, उसी में से आपका ऑप्शन है। तो आप अगर देखोगे सेक्शन हंड्रेड तो ये ये ऑफेंस आपका ये ये कंडीशंस दे रखी है कि इनमें आप जान ले सकते हो। तो हमारा ऑप्शन देखते हैं कि भाई ऑप्शन ए है आपका apprehension of murder, apprehension of murder में कर सकते हो, साफ साफ लिखा हुआ है यहाँ पे, आपको लग रहा है कि भाई मेरी जान जा सकती है। दूसरा क्या है, committing of rape, committing of rape में भी आप कर सकते हो, साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है थर्डली के अंदर। और क्या है, in a case when is assault is reflecting intention of causing, simple hurt में नहीं कर सकते, सिंपल हर्ट में नहीं, ग्रीवियस हर्ट में आप कर सकते हो, जहाँ पे आपको ग्रीवियस हर्ट का एप्रीहेंशन लग रहा है। तो इसीलिए ऑप्शन सी आपका आंसर होगा। डी चेक कर लो, in case assault is reflecting intention of gratifying unnatural lust, unnatural lust में भी कर सकते हो, साफ साफ लिखा हुआ है। सारे के सारे ऑप्शन दिए हुए थे, आप आराम से कर सकते थे इस क्वेश्चन को, इतनी बार रिपीट हुआ है क्लास में। अगला क्वेश्चन देखो, for which of the following section of IPC 1860 the word benefit does not include pecuniary benefit. Pecuniary benefit आपको पता है, मॉनेटरी बेनिफिट के रिगार्डिंग हम बात करते हैं, मनी से रिलेटेड, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, चार सेक्शन दिए गए हैं आपको, फटाफट इन सेक्शन को खोल के एक बार थोड़ा ऊपर से गो थ्रू कर लेना था, और किस सेक्शन में पेक्यूनरी बेनिफिट की बात नहीं करी गई है वही आपका आंसर हो जाएगा। तो आपको ये देख लेना था सारे सेक्शन खोल के। सेक्शन 155, 156, 370 में साफ साफ पर्सनली पेक्यूनर इंटरेस्ट के बारे में बताया गया है। सेक्शन 89 जो कि आपको फिर से, फिर से बोल रहा हूँ, चैप्टर 4 एक्सेप्शन से ही आया हुआ है। तो देखो इससे लगातार तीन क्वेश्चन आ गए और एक क्वेश्चन और दिखेगा अभी आने वाले टाइम में। ये वास्तव में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे काफी क्वेश्चन आते हैं एआईबी एग्जाम में भी और, और भी एग्जाम में। Act done in good faith for benefit of a child और insane person by और कंसेंट ऑफ गार्जियन, यहाँ पे कहीं पे भी पेक्यूनरी बेनिफिट के बारे में बात नहीं करी गई है, ठीक है। अगला आप देखो एक्स इंटेंशनली पुश, तो ये एक प्रकार की इलस्ट्रेशन है, और इलस्ट्रेशन है तो उसका सबसे अच्छा तरीका क्या है भाई, जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं उनको आपको सेक्शन पता होना चाहिए। भाई हर्ट कहाँ बताया गया है, क्रिमिनल फोर्स कहाँ बताया गया है, असोल्ट कहाँ बताया गया है, ग्रीवियस हर्ट कहाँ बताया गया है, उन सेक्शन पे आ जाओ और उन सेक्शन पे देखो कि कोई इलस्ट्रेशन है जो आपके क्वेश्चन में इलस्ट्रेशन दी गई है उससे मैच कर रही है, तो ठीक है, वही आपका आंसर हो गया।
सबसे इजी तरीका तो ये है देखने का फटाफट, या फिर अगर आपको नॉलेज है, अगर आपको क्वेश्चन पढ़ के ही समझ में आ रहा है कौन सा ऑफेंस इसके अंदर हुआ है, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग आपको क्रॉस वेरीफाई कर लेना चाहिए, जल्दबाजी में आप मत जाना। 350 देखोगे तो क्रिमिनल फोर्स के बारे में बताया गया 350 के अंदर। 319 में आपका हर्ट के बारे में बताया गया, क्रिमिनल फोर्स 350 के बारे में बताया गया, असोल्ट 351 में बताया गया, ग्रीवियस हर्ट 320 में बताया गया, हम पढ़ चुके हैं। क्रिमिनल फोर्स की इलस्ट्रेशन है ये, A intentionally pulls a woman will, जो चुन्नी होती है, A intentionally uses force to her, ठीक है, if he does so without her consent, intending or knowing it to be likely that he may injure, frighten any of her, he used a criminal force to her. तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। कितना इजी तरीके से आप इसको ढूंढ सकते हैं। What punishment is prescribed under the IPC 1864 a person who maims? Maims का मतलब होता है लंगड़ा कर देना, किसी का हाथ काट देना, पैर काट देना, किसी की आंख फोड़ देना, और उसके बाद उस माइनर से any minor in order that such minor may be used, फिर उससे भीख मंगवाने का काम करना। अगर आपने इंडेक्स अच्छे से पढ़ा है या pyq अच्छे से देखे हैं तो आपको पता है कि ये मुझे मिलेगा, जो किडनैपिंग वाले सेक्शन है वहाँ पे आपको मिलेगी ये चीज़ें, क्योंकि ये चीज़ें वहाँ पे दी गई हैं। ऑफेंस अगेंस्ट ह्यूमन बॉडी आपका चैप्टर का नाम है, क्योंकि ह्यूमन बॉडी के अगेंस्ट ऑफेंस हो रहा है। चैप्टर है आपका 16, offence against the human body. इसके अंदर आप देखो कि कहाँ पे आपको जो आपका डिमांड कर रहा है कि भाई किडनैपिंग के रिगार्डिंग, मेमिंग के रिगार्डिंग, क्योंकि मेमिंग के रिगार्डिंग सेक्शन है। अगर आपने इंडेक्स पढ़ा था तो आपको पता चला कि वहीं मुझे मिलेगा। अब परी आके कान में बोल के जाएगी नहीं आपको कि वहीं पे जाना है, इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि इंडेक्स पढ़ना है आपको, ठीक है। तो इंडेक्स पढ़ के आपने शॉर्ट लिस्ट किया कि मुझे चैप्टर नंबर 16 पे जाना है। उसके बाद फर्दर आपने शॉर्ट लिस्ट किया कि जो इसके सब पार्ट्स हैं, क्योंकि चैप्टर 16 में आप देखोगे ऑफेंस अफेक्टिंग दी लाइफ के बारे में, जहाँ पे मर्डर, कल्पेबल होमिसाइड के बारे में बताया गया, उसके बाद मिसकैरेज के बारे में बताया गया, अबॉर्शन के रिगार्डिंग, हर्ट के बारे में बताया गया, सिंपल हर्ट, ग्रीवियस हर्ट के बारे में, फिर उसके बाद रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट, रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट के बारे में बताया गया, एंड फिर क्रिमिनल फोर्स और असोल्ट के बारे में बताया गया, जस्ट अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन किया है। एंड उसके बाद फिर आपका एक पार्ट है जो बताता है किडनैपिंग के बारे में, अबडक्शन के बारे में, एंड आपका स्लेवरी के बारे में, और है आपका फोर्स लेबर के बारे में। तो ये चीज़ें बताई जाती हैं इस चैप्टर 16 के सब पार्ट में। तो फटाफट आपको देख लेना था। सेक्शन 363A आपका लिखा हुआ है किडनैपिंग और मेमिंग। देखो साफ साफ इंडेक्स के भी अंदर ही लिखा हुआ है किडनैपिंग और maiming a minor for the purpose of begging. तो इसी के अंदर आपका आंसर छुपा हुआ है, तो आपको देख लेना था। मेम का मीनिंग मैंने आपको जस्ट बता ही दिया है। तो इसी के अंदर आपकी क्लोज टू में दिया गया है इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ, और साथ में आपका फाइन भी मिलता है। तो आपका देखो ऑप्शन डी में ये लिखा हुआ है, कितना इजी क्वेश्चन है।
सारे के सारे क्वेश्चन आपके बियर एक्ट से हो रहे हैं, देख लो आप। ये लास्ट क्वेश्चन है क्योंकि आठ ही क्वेश्चन आते हैं, उसके बाद फिर हम अगला टॉपिक करेंगे, आपका कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, आईपीसी हो गया, सीआरपीसी करेंगे आने वाले टाइम में, एक दो दिन में जब भी मौका मिलेगा। लेकिन आप धीरे धीरे प्रिपरेशन कर सकते हो, कोई अलग से आपको ये नहीं कि एग्जाम आएगा तभी आपको पैनिक होने की जरूरत है। जो बच्चे वीक है अपना साथ की धीरे धीरे मैं थोड़ा थोड़ा काम उनको करवा रहा हूँ हर वीक में, आप उसको रिवाइज करते रहिए तो आपको ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी अगर आप ऑनलाइन ही प्रिपरेशन यूट्यूब के जरिए ही करना चाह रहे हो, ठीक है। X threatens to publish a defamatory libel concerning Y unless Y gives him money, तो ये एक प्रकार का एक्सटोर्शन ऑफेंस है। अब ये कैसे पता चला? इसलिए पता चला क्योंकि अगर आपने पी वाई क्यू किया है तो एक्सटोर्शन से भाई भर भर के क्वेश्चन आए, इतने ज़्यादा क्वेश्चन आए हुए हैं। एक्सटोर्शन क्या होता है, थेफ्ट क्या होता है, रोबरी क्या होता है, डकैती क्या होता है, ये आपका ऑफेंस है। चैप्टर नंबर अगर आप देखोगे चैप्टर नंबर 17 जो जस्ट अभी आपका चैप्टर 16 के बाद है, ऑफेंस अगेंस्ट प्रॉपर्टी, इसके अंदर देखोगे एक्सटोर्शन 383 में बताया गया है, ठीक है। पनिशमेंट फॉर एक्सटोर्शन 384 में बताई गई। आपसे पूछ रहा है which of the following punishment may be given to X for the act committed by him as per the. सबसे पहले आप पनिशमेंट बतानी है आपको, तो पनिशमेंट आप उस ऑफेंस की तभी बता पाओगे जब आपको ये पता होगा कि ऑफेंस कौन सा कमिट हुआ है। ऑफेंस तो पता करोगे पहले, अब ये आपको पता नहीं ऑफेंस क्या है तो पनिशमेंट कैसे देखोगे। तो ऑफेंस आपको पता होना चाहिए, एक्सटोर्शन है, एक्सटोर्शन की इलस्ट्रेशन ए है, इलस्ट्रेशन थेफ्ट की, एक्सटोर्शन की, रॉबरी की, डकैती की आप पढ़ना। इलस्ट्रेशन किसी भी आपके स्टैट्यूट की, खाली आईपीसी नहीं, आईपीसी हो गया, इंडियन एविडेंस हो गया, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हो गया आपका, और सेल्स ऑफ गुड्स में भी काफ़ी इलस्ट्रेशन होती है, पार्टनरशिप एक्ट में भी, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में भी काफ़ी इलस्ट्रेशन है। जिस भी बियर एक्ट में इलस्ट्रेशन है आप यकीन मानिए उससे इलस्ट्रेशन से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इलस्ट्रेशन को कभी भी स्किप मत करना, अच्छे से उसको समझ के पढ़ना। तो 383 एक्सटोर्शन आपने खोला, इलस्ट्रेशन ए देखोगे डिटो सेम है, ए ने थ्रेटन किया है बी को, डिफेमेटरी कर रहा है, लाइबल और स्लैंडर दो प्रकार के डिफेमेशन होते हैं, ये मैंने आपको टोट में बता रखा है, यहाँ पे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो उसको ऐसे धमकाने की कोशिश कर रहा है जब तक वो उसको पैसा नहीं देगा। तो 383 एक्सटोर्शन इलस्ट्रेशन ए साफ साफ बोल रखा है, यहाँ पे जो ऑफेंस कमिट हुआ है वो ए के द्वारा ऑफेंस कमिट किया गया है एक्सटोर्शन का। तो अब आपको जो पनिशमेंट ऑफ एक्सटोर्शन है वो सेक्शन 384 में दी गई है, वहां से आप देख लो 384 में दी गई है कि आपकी जो पनिशमेंट है वो तीन साल तक हो सकती है, या फिर फाइन या फिर दोनों। ऑप्शन बी में ये साफ साफ लिखा हुआ है। तो इसी के साथ ही आपके IPC के मैंने AIBE 18 के सारे क्वेश्चंस का अच्छे से एनालिसिस करा दिया है। आने वाले वीडियो में हम करेंगे आपके सीआरपीसी के जो AIBE 18 के क्वेश्चन है उसका अच्छे से एनालिसिस करेंगे। अगर अभी भी आपका कोई डाउट है तो कमेंट में आप मुझसे करके यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में डाउट पूछ सकते हो, या पर्सनली भी मुझे व्हाट्सअप के ज़रिए आप अपना डाउट रिजोल्व कर सकते हो। Nine three five zero one four five nine four seven ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। अगर किसी बच्चे को और अच्छे से चीज़ों को डिटेल में पढ़ना है तो हमारा नया बैच शुरू हो रहा है twenty first June two thousand twenty four से, तो आप वो भी ज्वाइन कर सकते हो। टाइमिंग है five thirty to six thirty to seven thirty and आपका जो प्राइस रहेगा, जो फीस है आपकी वन ट्रिपल नाइन है, ठीक है। तो आप कांटेक्ट करके इस व्हाट्सअप नंबर पे अपने आप को एनरोल करा सकते हो। अगर आपको इन चीज़ों को और डिटेल में अच्छे से एक पैटर्न के साथ दो सवा दो महीने का कोर्स होता है ये, अगर आपको पढ़ने की इच्छा है तो मोस्ट वेलकम, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, देश का ख्याल रखिए। जय हिंद।